Hello everyone, this is Sunil Jangra. तो आज का जो video रहने वाला है वो रहेगा NCERT Solution के रिगार्डिंग एंड हम करने वाले हैं भैया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का NCERT Solution और वन शॉट की फॉर्म में करेंगे। एंड खास बात क्या रहने वाली है इस वन शॉट की, इसके अंदर आपको आपके जो भी NCERT के सॉल्ड एग्जाम्पल हैं, ठीक है, जो भी सॉल्ड एग्जाम्पल हैं एंड जो भी आपके एक्सरसाइज के हैं एंड जो भी आपके एडिशनल के हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको इस video में करवाने वाला हूँ। तो video को आगे बढ़ाते हैं। video को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन, किसी को भी प्रॉब्लम होती है तो स्किप कर दिया करो भाई, घर तो कहीं से चलाना है ना, ठीक है।
अगर आप एक नीट एस्पायरेंट हैं एंड अपनी प्रिपरेशन को एक बेस्ट वे में करना चाहते हैं तो घबराइए मत, अनअकैडमी आप लोगों के लिए लेके आ रहा है बैचेस। एक लेके आ रहा है उम्मीद बैच जो कि थर्ड ऑफ जैन से स्टार्ट हो रहा है एंड अल्फा अचीवर बैच जो कि फोर्थ ऑफ जैन से स्टार्ट हो रहा है। एंड बेस्ट एजुकेटर आपको इन बैचेस में पढ़ाने वाले हैं, जैसे आप देख सकते हैं। एंड अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं इन पेड कोर्सेज़ का तो आपको कुछ नहीं करना, अनअकैडमी की जो लर्निंग ऐप है उसमें जो लेफ्ट टॉप साइड का कॉर्नर होता है वहाँ पे क्लिक करना है, नीट को सिलेक्ट करना है एंड अपनी जिस भी मंथ का, जितने मंथ का आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं उस मंथ पे आप क्लिक कर सकते हैं। एंड साथ में आप एक मैजिकल कोड यूज़ कर सकते हैं सुनील जे टेन, जिससे आपको अपनी फ़ीस पर टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी कैसे आपको इन कोर्सेज़ को एक्सेस करना है। एंड अब देखिए कि कैसे आप अनअकैडमी की जो लर्निंग ऐप है उसे किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना है और वहाँ पर आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को सर्च करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल पर क्लिक करोगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगी ऐप एंड उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। तो ओपन जैसे ही आप इसे करोगे तो ये आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, मीन्स रजिस्टर आपको करना पड़ेगा, तो वहाँ से आप रजिस्टर कर सकते हैं।
चलते हैं आगे और बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये रहा आपकी स्क्रीन पर। देखिए यहाँ पे आपको क्या पूछा गया है, यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है। The magnetic field in a plane electromagnetic wave is given by B Y is equal to two into ten raise to power minus seven sine bracket point five into ten raise to power three x plus one point five x ten raise to power eleven small t and capital T. ठीक है, अब यहाँ से जो कैपिटल टी है ये क्या है, ये टेस्ला है। ये क्या शो कर रहा है, ये टेस्ला शो कर रहा है। क्यों? क्योंकि ये मैग्नेटिक फील्ड है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है इन ए प्लेन, ठीक है, वो कैसे दिया हुआ है, वो दिया हुआ है B Y is equal to two into ten raise to power minus seven sine Point five into ten raise to power three x plus one point five into ten raise to power eleven small t, and ये इसकी यूनिट दी है कैपिटल टी। ठीक है, इतना क्लियर हुआ। अब देखिए एक चीज़ यहाँ पे, अब आपको जो चीज़ गिवन थी वो हमने लिख ली। ये आपसे पूछ क्या रहा है, ये आपसे पूछ रहा है what is the wavelength and the frequency of the wave. Firstly हमें क्या निकालना है, वेवलेंथ निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हमें एक चीज़ पता होनी चाहिए, एंड वो एक चीज़ क्या है कि देखो जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है हमारी, इक्वेशन किसकी, मैग्नेटिक फील्ड की, वो कौन सी होती है, देखो B naught B sorry B Y is equal to B naught sine omega t, या फिर आप लिखो के एक्स, आप ऐसे लिखो K x plus omega t, and ये इसकी यूनिट है। ठीक है, तो इस इक्वेशन को और इसको कंपेयर करने पर हमें क्या मिला, हमें मिलेगा कि जो बी नॉट है उसकी वैल्यू हमें मिलेगी two into ten raise to power minus seven, and जो के है उसकी वैल्यू हमें मिल जाएगी point five into ten raise to power three, and इसी तरह हमें ओमेगा की वैल्यू मिल जाएगी कितनी, one point five ten raise to power eleven. ठीक है, तो यहाँ से ये चीज़ें क्लियर हुई हो गई। अब इन्होंने पूछा क्या, ए पार्ट में पूछ रहा आपसे what is the wavelength and the frequency of the wave. Wavelength, wavelength होता है लैम्डा, वेवलेंथ क्या होता है लैम्डा। तो हमें देखो पता है कि जो हमारा प्रोपागेशन कांस्टेंट होता है के, उसकी जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, टू पाई बाय लैम्डा होती है। ठीक है, तो हमें चाहिए लैम्डा, तो ये क्या बन जाएगा टू पाई बाय के, तो टू पाई के की वैल्यू कितनी है point five ten raise to power three. Question हो जाएगा, हो जाएगा ना। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, फ्रीक्वेंसी ऑफ द वेव निकालना। और फ्रीक्वेंसी देखो, फ्रीक्वेंसी सिंपल सी चीज़ है कि भैया आपको पता है कि ओमेगा क्या होता है, ओमेगा होता है टू पाई फ्रीक्वेंसी होता है ना, तो यहाँ से फ्रीक्वेंसी निकाल लो, क्या बनेगा omega upon two pi, and omega की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है one point five ten raise to power eleven upon two pi को ओपन कर लो। तो इस तरह से आप जो है इसको भी कर सकते हो। तो ए पार्ट जो है वो हमने अच्छे तरीके से कर लिया, एंड इसके अंदर आपको मेन इक्वेशन क्या पता होनी चाहिए, बस ये इक्वेशन पता होनी चाहिए, इस इक्वेशन से कंपेयर करना है, बाकी वैल्यूज आपके पास हैं। ठीक है, अभी आपको क्या बोल रहे हैं, write an expression for the electric field. Electric field के लिए भी आपको एक्सप्रेशन लिखना है। तो देखिए कैसे करेंगे इसको, देखिए इसको रब कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या चीज़ होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की इक्वेशन। देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड की इक्वेशन मैंने बताई थी कि कैसे लिखते हैं आप। इलेक्ट्रिक फील्ड की इक्वेशन आप कैसे लिख सकते हो, E naught sine K x plus omega t volt per metre. ठीक है, इस तरह से लिख दोगे। अब यहाँ पे देखो हमें इक्वेशन पूछी है, इक्वेशन कैसे लिखें। फर्स्टली हमें ई नॉट की वैल्यू लिखनी है। अब ई नॉट की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ई नॉट की वैल्यू निकाल सकते हैं बी नॉट सी से। क्यों? क्योंकि सी की वैल्यू जो होती है वो E naught by B naught हमने किया हुआ है। यहाँ से ई नॉट निकाल लो, यहाँ से क्या निकाल लो, ई नॉट निकाल लो। ठीक है, जैसे आप ई नॉट निकालोगे यहाँ से
ठीक है, मतलब यहाँ से आप ई नॉट निकालोगे और इसको ई नॉट को यहाँ पे पुट कर दोगे तो ये आ जाएगा बी नॉट सी, जो भी वैल्यू आएगी, मतलब यहाँ पे जो भी वैल्यू आएगी वो पुट करिए। एंड साइन के, के की वैल्यू देखो कितनी है, के की वैल्यू तो गिवन है ना, कितनी है भैया के की वैल्यू, के की वैल्यू ये रही आपके पास है तो है, ये रही के की वैल्यू, तो ये के यहाँ पे आ जाएगा, तो इसको लिखेंगे हम क्या, point five ten raise to power three x plus omega भी दे रखा है one point five, one point five ten raise to power eleven T, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमारी इस तरह से लिखी जाएगी, ठीक है। I think सबको क्लियर हो गया होगा ये चीज़ क्या थी। तो इस तरह से आपने लिखना है इलेक्ट्रिक फील्ड। एंड एक चीज़ है यहाँ पे कि देखो जो हमारा बी वाई है, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कहाँ पे दे रखा है, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पे दे रखा है, जेड वाई एक्सिस पर दे रखा है, ठीक है। तो हम जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किस डायरेक्शन में लिखेंगे, क्योंकि देखो इन्होंने क्या बोला है, the magnetic field in a plane, वो रहा ये electromagnetic wave is given by, मतलब यहाँ पे जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो एक्स डायरेक्शन में चल रही है। देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो चल रही है किसमें, एक्स डायरेक्शन में, ठीक है, मतलब डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन है ये, डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन। अब इसमें से आपको ये बता रहा है कि जो, अ, आपका मैग्नेटिक फील्ड है बी, वो जा रहा है किस डायरेक्शन में, वो जा रहा है वाई डायरेक्शन में, एंड डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन आपकी एक्स है, तो कॉमन सी बात है ई जाएगा कहाँ पे आपका जेड डायरेक्शन, मतलब आप इसको ई जेड लिख सकते हो, यहाँ पे क्या लिख सकते हो, ई जेड लिख सकते हो। तो ये बन गई आपकी क्या इक्वेशन किसकी, इलेक्ट्रिक फील्ड की। तो ये था question number first. Question number second की तरफ मूव करते हैं। जो क्वेश्चन मैंने नहीं डाला वो सिलेबस के अंदर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the amplitude of the magnetic field part of a harmonic electromagnetic wave in a vacuum is B naught this, ठीक है, कि जो एम्पलीट्यूड है मैग्नेटिक फील्ड का वो ये दिया हुआ है 510 nano ten minus nine tesla. What is the amplitude of the electric field of the wave. तो भैया सिंपल सा है, हमें रिलेशन पता है क्या कि E naught by B naught क्या होता है, सी के इक्वल होता है, ठीक है, कि जो सी होता है वो किसके इक्वल होता है, E naught by B naught. E naught is the electric field and B naught is the magnetic field, उनका एम्पलीट्यूड। ये आपसे क्या पूछ रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस मल्टीप्लाई करो, यहाँ से ई नॉट आएगा, ई नॉट की वैल्यू क्या होगी, बी नॉट सी, इसको पुट करो आपकी वैल्यू आ जाएगी, और वो वैल्यू कितनी आएगी, 153 वोल्ट पर मीटर, ठीक है। I think second question भी क्लियर हुआ आज की इस वीडियो का। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में आपके क्या पूछा है, फिर से वही चीज़ें दी हुई हैं। थर्ड क्वेश्चन में फिर से वही चीज़ें आपको दी हुई हैं, वही चीज़ें आपसे पूछ रहा है बार बार। देखिए यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, suppose that the electric field amplitude of an electromagnetic wave is this, मतलब यहाँ पे ई नॉट दिया आपको, क्या दिया हुआ है, E naught 120 newton per coulomb दिया हुआ है, ठीक है। एंड इट्स फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी दी हुई है कितनी, 50 मेगा हर्ट्स, मेगा प्लस का सिक्स, ठीक है, मेगा इज प्लस, प्लस का सिक्स। वो आपको बोल रहा है कि बी नॉट निकालो, वो आपको बोल रहा है ए पार्ट के अंदर बी नॉट निकालो, तो बी नॉट आई थिंक निकाल लोगे, बहुत आसान है। कैसे निकालोगे, ई नॉट बाय सी कर देंगे, क्यों, क्योंकि सी की वैल्यू क्या होती है, E naught by B naught होती है। सी की वैल्यू क्या होती है, E naught by B naught होती है। तो दैट्स वाई आप क्या करोगे यहाँ पे कि जो बी नॉट है उसको क्रॉस करो ऐसे, ठीक है, तो बी नॉट इधर आ गया और ये ई नॉट बाय सी बन गया। तो ई नॉट की वैल्यू तो गिवन है, कितनी है, one twenty ten raise to power six, और साथ में C, C is ten, three into ten raise to power eight. तो ये हो गया आपका फोर्टी एंड ये ऊपर चला गया एट, तो हो गया forty into ten minus two, forty into ten minus two हो गया, ठीक है। अब इस तरह से भी कर सकते हो, क्योंकि देखो, अ, मेगा बोल रहा है तो आप यहाँ पे ten raise to power six भी कर सकते हो, mega ten raise to power six होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका आंसर आ गया कितना है, forty into ten minus two हो गया, ठीक है, forty into ten minus two हो गया। आई थिंक क्लियर है इतनी चीज़ें, इतनी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हैं, हो गया। वन ट्वेंटी, अ, न्यूटन, यहाँ पे प्रॉब्लम है, फ्रीक्वेंसी नहीं कर रहे हम, तो यहाँ पे एक गलती ये हुई है, अ, इसको ऐसे करेंगे हम कि जो ई नॉट है वो तो हमें दिया हुआ है one twenty and C three into ten raise to power eight है, तो ये डायरेक्ट ही कट जाएगा, तो ये forty into ten raise to power minus eight आएगा, ठीक है। तो यहाँ से इसने पूछा था हमसे क्या, बी नॉट हो गया। अब ओमेगा, ओमेगा को कैसे निकालते हैं, omega is the two pi frequency, तो ओमेगा आ जाएगा क्या, टू पाई फ्रीक्वेंसी कितनी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है fifty, mega is ten minus, sorry plus six, तो यहाँ से इसको सोल्व करिए, आपका फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी। एंड के, अभी आपसे पूछ रहा है क्या, के पूछ रहा है, तो के कैसे निकालेंगे, के निकाल सकते हैं हम टू पाई बाय लैम्डा से। के को कैसे निकाल सकते हैं, टू पाई बाय लैम्डा से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप इस तरह से इस क्वेश्चन को ईजिली कर सकते हो, टू पाई बाय लैम्डा से कर सकते हो, ठीक है। एंड, अ, ये ओमेगा पूछ रहा था तो ओमेगा हमने निकाल दिया, ठीक है, ओमेगा जो पूछ रहा था हमसे वो हमने निकाल दिया, वो वैसे भी कर सकते हो। एंड जो वेवलेंथ है उसको भी अब कैसे नहीं करेगा, देखिए के तो हम कर देंगे कैसे, टू पाई बाई लैम्डा से, बट हमें पहले लैम्डा पता होना चाहिए ना, तो लैम्डा कैसे निकालते हैं, लैम्डा देखिए जो सी होता है, सी होता है वो फ्रीक्वेंसी लैम्डा होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम लैम्डा निकालेंगे तो C by frequency, C is the three into ten raise to power eight and frequency जो है गिवन है कितनी है, fifty into ten raise to power six, ठीक है। तो कर दो, क्या हो जाएगा, three by five ten raise to power, ten बचेगा, मतलब आपके पास आ गया कितना, सिक्स आ गया, कितना आ गया, सिक्स। एंड जो वेवलेंथ होती है वो मीटर में होगी, तो इसलिए यहाँ पे सिक्स मीटर आंसर आ गया, ठीक है। तो हमने ओमेगा भी निकाल देंगे, लैम्डा निकाल दिया, अब के निकाल लेंगे, के कैसे निकाल लेंगे, टू पाई बाय सिक्स,
हो गया। तो फर्स्ट पास इस तरह से करना है आपको, and find expression for the E and B naught, वो आप कैसे कर सकते हो वो आपको देखो कैसे लिखना है इस इक्वेशन को। देखिए हम करते हैं अब सेकंड पार्ट को। सेकंड पार्ट को कैसे कर सकते हैं, बहुत आसान तरीके से करेंगे। सेकंड पार्ट में ये आपसे पूछ रहा है कि जो आपका एक्सप्रेशन है ई नो ई का एंड बी का, वो आपको बताना है। तो देखो जो ई होता है उसको हम कैसे लिख सकते हैं, ई जो होता है उसको कैसे लिख सकते हैं, E naught sine K X, E naught sine K X minus omega T. And यहाँ पे देखिए अब हम क्या लिखेंगे कि जो हमें डिसाइड करना पड़ेगा ये किस के अलोंग है, ठीक है। अब इन्होंने एक बात बोली थी कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो किस तरह से चल रही है, उसको देखते हैं पहले। देखिए suppose the electric field amplitude of an electromagnetic wave is E naught. यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव दी हुई है और कुछ नहीं दिया हुआ, ठीक है। तो हम लेट कर लेते हैं कि जो हमारी वेव है वो प्रोपागेट कर रही है किस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में प्रोपागेट कर रही है, एक्स डायरेक्शन में प्रोपागेट कर रही है, ठीक है। तो इसका मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो किस डायरेक्शन में होगा। देखो मान लो आपकी जो वेव है ऐसे जा रही है इस साइड एक्स डायरेक्शन में, तो ई तो हमेशा ऐसे होगा ना, तो ये किसके अलोंग है, ये वाई एक्सिस के अलोंग है, ठीक है। तो हम इसको वाई लिख सकते हैं, और वाई के लिए कौन सा ऑर्थोगोनल वेक्टर आता है, जे, तो यहाँ पे लिख देंगे जे कैप, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास बी कहाँ होगा, बी होगा ऐसे, ऐसे होगा ना बी, ठीक है। तो बी होगा जेड के अक्रॉस, तो ई सॉरी बी के लिए हम लिखेंगे बी जेड लिख देंगे, B naught sine K K X minus omega T, जो भी वैल्यू हो वो पुट कर देंगे और साथ में यहाँ पे आ जाएगा के कैप, ठीक है। I think सबको क्लियर हुआ। तो ये हो गया हमारा थर्ड क्वेश्चन आज की क्लास का। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पर। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ क्या बता रहा है आपको, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ आपको क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है a plane electromagnetic wave of frequency 25 megahertz, मतलब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दी हुई है आपको, travels in free space along X direction, कि जो वेव है हमारी एक्स डायरेक्शन में जाती है at a particular point in space and time. E की वैल्यू होती है six point six point J, J is the orthogonal vector, volt per metre, volt per metre. What is the B at that point? तो बहुत आसान है, इन्होंने फ्री स्पेस में बोला है, तो सिंपली आप क्या करना है, आपको पता है कि सी की वैल्यू क्या होती है, E naught by B naught होती है, ठीक है। अब ये बी की वैल्यू पूछ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, बी की वैल्यू, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ई नॉट बाय सी हो जाएगी। एंड ई की वैल्यू कितनी दी हुई है इन्होंने, दी है सिक्स पॉइंट थ्री
Six point three. And C की वैल्यू कितनी होती है, three into ten raise to power eight होती है, ठीक है। तो यहाँ से सिंपल सा पता लग रहा है कि इसको इससे कट कर देंगे तो ये two point one ten raise to power minus eight आ जाएगा, क्योंकि ऊपर जाएगा एंड बी है तो ये टेस्ला में आएगा, किस में आएगा, टेस्ला में। तो ये हो गया हमारे पास क्या, बी की डायरेक्शन। अब इन्होंने एक बात बोली थी कि जो आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो एक्स डायरेक्शन में जा रही है, मतलब डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन ऐसे है, ठीक है। एंड जो ई है उसके लिए इन्होंने देखो जो एक्स होता है उसके लिए आई होता है, ठीक है। एंड ई के लिए इन्होंने स्पेशली मेंशन कर दिया है कि जो डायरेक्शन है वो जे कैप है, तो जे होता है किसके अलोंग, जे होता है वाई एक्सिस के अलोंग, ठीक है। यहाँ होता है कौन, जे, और ये क्या है यहाँ पे ई है, ठीक है। अब एक बात बताओ, जब ई ऐसे चल रहा है तो जो बी होगा वो ऐसे ही आएगा ना, और ये डायरेक्शन कौन सी है, ये डायरेक्शन है किसकी, जेड की, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको बी जेड कर सकते हैं। जेड के लिए क्या होता है, जेड के लिए क्या होता है, देखो हमारे पास तीन चीज़ें होती हैं, आई जे एंड के, तो जेड के लिए होता है के, तो यहाँ पे आ जाएगा जेड, सॉरी जेड नहीं के, के आ जाएगा यहाँ पे, के कैप, क्या आ जाएगा यहाँ पे, के कैप आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप इसकी डायरेक्शन को फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ पर। क्वेश्चन नंबर एट्थ में आपसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर एट्थ में, क्वेश्चन नंबर एट्थ में देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, in a plane electromagnetic wave electric field oscillate at a frequency of this and amplitude this, कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, एक तो उसकी फ्रीक्वेंसी हमें दे दी एंड इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया, ठीक है। मतलब गिवन क्या क्या है यहाँ पे, सॉरी ये है गिवन, गिवन क्या क्या है यहाँ पे, गिवन है हमारे पास frequency, frequency is two into ten raise to power ten hertz, ठीक है। एंड इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसका एम्पलीट्यूड कितना दिया हुआ है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका एम्पलीट्यूड हमें कितना दिया हुआ, वो दिया हुआ है forty eight volt per metre inverse, ठीक है। वोल्ट पर मीटर बोलो या मीटर इनवर्स बोल दो, एक ही बात है। तो ये आपसे what is the wavelength पूछ रहा है, तो वेवलेंथ हमें पता है, वेवलेंथ कैसे निकाल सकते हैं, देखो या तो हम वेवलेंथ कैसे निकाल सकते हैं, सी इज इक्वल टू होता है फ्रीक्वेंसी लैम्डा, तो लैम्डा क्या होगा, सी बाय फ्रीक्वेंसी, तो सी कितना होता है three into ten raise to power eight and frequency given है two into ten raise to power ten, ये ऊपर चला गया माइनस टेन हो जाएगा तो माइनस टू मिल जाएगा हमें, एंड ये मिल गया one point five into ten raise to power minus two, ठीक है। एंड वेवलेंथ जो होता है मीटर में होती है तो इसलिए इसको मीटर में लिख देंगे, इसको किस में लिख देंगे, मीटर में लिख देंगे। हो गया क्लियर, ये था इसका, अ, फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट में what is the amplitude of the oscillating magnetic field, कितनी बार करें, सी पता है कितना होता है, E by B naught, E naught B naught होता है, ठीक है। तो बी नॉट निकालना है, हाँ, बी नॉट ही पूछ रहा है, तो बी नॉट कैसे निकालेंगे, ई नॉट बाई सी। तो ई नॉट कितना है, 48 दे रखा है, C is three into ten raise to power eight, तो ये हुआ 16, तो 16 into ten raise to power minus eight, minus eight आ जाएगा, ठीक है। एंड बी नॉट की यूनिट क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड है तो यहाँ पे आ जाएगी टेस्ला, टेस्ला मीन्स यहाँ पे टी आ जाएगा कैपिटल। हो गया क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं second part, sorry third part के ऊपर। थर्ड पार्ट में आपसे क्या पूछ रहा है, थर्ड पार्ट में ये आपसे पूछ रहा है कि जो आपका, सॉरी ये आपसे पूछ रहा है कि आपको शो करना, show that the energy density, average energy density of E field equals the average density of the B field. आपको शो करना है। देखिए जो एनर्जी डेंसिटी होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की वो कैसे होती है, वो होती है one upon epsilon, one by two epsilon naught E square. And जो बी की होती है, मतलब वो हमें बतानी है कि इक्वल है या नहीं है, ठीक है। तो देखो हमें पता है कि सी क्या होता है, ई बाई बी होता है। सी कितना होता है, ई बाई बी। तो यहाँ से हम बी कैसे निकाल लेंगे, यहाँ से हम निकाल लेंगे कि जो बी है वो one by two E naught C square B square होगा, ठीक है। एंड ये जो हम लिख रहे हैं ये डेंसिटी लिख रहे हैं, हम क्या लिख रहे हैं यहाँ पे, हम डेंसिटी लिख रहे हैं। क्या लिख रहे हैं, डेंसिटी। तो इसको रब कर दो, यहाँ लिख रहे हैं हम डेंसिटी किसकी, किसकी, इलेक्ट्रिक फील्ड की। नहीं नहीं, यहाँ पे झंझट हुआ थोड़ा सा, रुकिए रुकिए रुकिए, आप इस तरह से करिए इसको। डेंसिटी हम लिख रहे हैं यही वाली इलेक्ट्रिक फील्ड की ही लिख रहे हैं। देखो U E is equal to कितना है, हाफ एप्सिलॉन नॉट ई का स्क्वायर, यहाँ से ई निकालेंगे तो सी बी बनेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा क्या, सी स्क्वायर बी स्क्वायर। तो हम एनर्जी डेंसिटी अभी तक इलेक्ट्रिक फील्ड की ही लिख रहे हैं, किसकी लिख रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की। अब हमें पता है यहाँ पे जो सी होता है उसकी वैल्यू होती है one upon under root mu naught epsilon naught, ठीक है, one upon epsilon naught mu naught और उसका अंडर रूट है, ठीक है, ये होती है वैल्यू। तो म्यू ई, म्यू ई की वैल्यू कितनी है, म्यू ई की वैल्यू है one by two epsilon naught है, सी स्क्वायर की वैल्यू ये रही आपके पास। तो इसको कैसे लिखेंगे, स्क्वायर करेंगे तो नीचे आ जाएगा क्या, epsilon naught mu naught, and साथ में कौन है, बी का स्क्वायर है, ठीक है। तो ये चीज़ कट गई इससे, एप्सिलॉन नॉट की बचा कौन आपके पास, B square upon two mu naught, मतलब हाफ बच गया ये। तो ये जो चीज़ होती है, ये चीज़, ये जो चीज़ होती है भैया, इसको बोलते हैं हम क्या, बी, मतलब बी क्या, energy density of magnetic field, ठीक है। मतलब इसको हम लिख सकते हैं क्या डायरेक्ट, कि ये जो है एनर्जी डेंसिटी है किसकी, मैग्नेटिक फील्ड की, ठीक है। तो कुछ भी नहीं था, इलेक्ट्रिक फील्ड की लिखी, सी का फॉर्मूला हमें पता था, उसको पुट किया इस वैल्यू में,
ठीक है, ये वैल्यू यहाँ पे पुट की, इससे हमें ये इक्वेशन मिली। उसके बाद सी हमें पता है तो सी को फिर से पुट किया यहाँ पे, ठीक है, तो ये उसके बाद हमें मिल गया ये पोर्शन, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर एट्थ, मतलब नंबरिंग के हिसाब से। वैसे तो क्वेश्चन नंबर आई थिंक ये, अ, फिफ्थ होगा वीडियो का, आई थिंक। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है वो आपका नाइन्थ है। सेम चीज़ें उसमें, तो बार बार एक चीज़ को नहीं करेंगे। पहले मैं फिर से वही पूछा है क्या कि आपको डायरेक्शन होनी चाहिए, डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन पता होना चाहिए। अब ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन क्या है, डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन क्या है, ये कैसे बता सकते हैं हम, ठीक है, ये आपको सोचना पड़ेगा किस डायरेक्शन में जो वेव है वो प्रोपागेट होगी, ये आपको बताना है। क्योंकि देखो हमारे पास जो ई दिया हुआ है, जो ई हमारे पास दिया हुआ है वो देख लेना आप किस डायरेक्शन में दिया हुआ है, आई डायरेक्शन में दिया हुआ है। किस डायरेक्शन में दिया हुआ है, आई डायरेक्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से आप सोचना कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वो किस डायरेक्शन में है, ठीक है। वैसे आएगा आंसर जो है वो वाई आएगा, बट सोचना ये आपका होमवर्क है, क्योंकि इस तरह के बहुत क्वेश्चन मैंने करवा दिए। एंड उसके बाद वेवलेंथ आप इजीली निकाल लोगे, ठीक है, पता ही है कैसे निकालनी है, पता ना बेटा कैसे निकालनी है, या तो आपके पास कैसे निकलती है, या तो आप निकाल सकते हो C is equal to frequency lambda होता तो लैम्डा सी बाई फ्रीक्वेंसी कर लो, या फिर के से यूज़ कर लो। जैसे के हमें पता क्या होता है टू पाई बाई लैम्डा, तो लैम्डा हम निकाल लेंगे टू पाई बाई के से, और यहाँ पे के दे रखा है, ठीक है, चेक करिएगा निकालिएगा। तो ए भी हो जाएगा, बी भी हो जाएगा, सी भी हो जाएगा एंड डी भी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन हमने जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था वो वाला किया था। फिर आपने बताना है कि मैग्नेटिक फील्ड का एक्सप्रेशन आपने लिखना है, वो लिख दीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें जो आप कर लोगे ईजिली, ठीक है, एंड आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए इसके अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ में आपसे क्या पूछा गया है, यहाँ से आपसे पूछा गया है क्या, calculate the electric and magnetic field produce by the radiation coming from a hundred watt bulb at a distance of three metre. Assume that the efficiency of the bulb is two point five percent and it's a point source. ठीक है, ये क्या बोल रहा है कि, अ, यहाँ पे जो बल्ब है वो एक पॉइंट सोर्स की तरह है, ठीक है, एंड ये रेडिएट करता है। क्या रेडिएट करता है? लाइट रेडिएट करता है, कितनी दूरी तक? तीन मीटर तक। एंड एक चीज़ देखो कि भैया जब ये तीन मीटर तक कर रहा है एंड एक पॉइंट सोर्स है, तो ये हर एक डायरेक्शन में क्या करेगा, लाइट को देगा हमें, ठीक है, ये हर एक डायरेक्शन में क्या करेगा, लाइट को देगा हमें, ठीक है। मतलब ये क्या करेगा, इधर भी लाइट देगा, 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 हर एक डायरेक्शन में लाइट देगा। तो मतलब ये कितना एरिया कवर करेगा वो हम पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये एरिया कितना कवर कर सकता है, ये कितना एरिया कवर कर सकता है, ये एरिया कितना कवर कर सकता है भैया, फोर पाई आर स्क्वायर से कवर कर सकते हैं। तो four pi
R, R is three, ठीक है, तो थ्री का स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे, हमें मिल जाएगा वन वन थ्री मीटर स्क्वायर, मतलब ये इतना एरिया रखेगा। अब ये हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इन्होंने इन्होंने हमसे बोला है क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है और मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, ठीक है, एंड जो चीज़ दी हुई है उसके अकॉर्डिंग करना है। तो यहाँ पे हमें इंटेंसिटी की जरूरत पड़ेगी, क्यों? क्योंकि इंटेंसिटी से हम जो फॉर्मूला होता है इंटेंसिटी का, वो फॉर्मूला कौन सा होता है, वो फॉर्मूला जो होता है, जैसे हमें मान लो इंटेंसिटी निकाल लिखना है तो हम लिखेंगे ई नॉट ई, ई जो है ई, और ये होगा R M S square and साथ में आ जाएगा सी, ठीक है। मतलब आई की जो वैल्यू है वो क्या होगी, E naught C E R M S का स्केयर, ऐसे लिख सकते हैं, E naught C E R M S का स्केयर लिख सकते हैं इंटेंसिटी से। अब इंटेंसिटी क्यों, क्योंकि इंटेंसिटी से हम इजीली निकाल लेंगे क्या, मैग्नेटिक फील्ड एंड साथ में इलेक्ट्रिक फील्ड, क्या निकाल लेंगे साथ में इलेक्ट्रिक फील्ड, इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखो अभी तक हमने निकाल लिया क्या, एरिया, एरिया निकाल लिया। अब इंटेंसिटी, इंटेंसिटी होती है ये, ये लिखी हुई है देखो, E naught E R M S का स्केयर एंड सी। अब हमें ई नॉट भी पता है, आर एम एस ये चीज़ नहीं पता, तो पहले हमें आर एम एस वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है। पहले क्या निकालनी पड़ेगी हमें, R M S value, and R M S value को कैसे निकालते हैं वो भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले देखो जो हमारे पास एक्चुअल फॉर्मूला होता है इंटेंसिटी का, वो क्या होता है, पावर अपॉन में एरिया होता है। क्या होता है, पावर अपॉन में एरिया। तो पहले हम इंटेंसिटी निकाल लेते हैं। तो पावर कितनी है, हंड्रेड वोट, एरिया कितना है, एरिया है one one three, one one three है। एंड देखो पावर दी हुई है और इसके साथ की एफिशिएंसी दी हुई है, तो पावर टोटल कितनी आ जाएगी, एफिशिएंसी को नंबर में लिखेंगे तो कितनी आएगी, पॉइंट ज़ीरो टू फाइव, इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ से जब आप आई निकालोगे तो आई की वैल्यू आएगी आपके पास point zero two two, point zero two two watt per metre square, watt per metre square, ठीक है। ये चीज़ जो आई है ये आपके पास आ चुका है इंटेंसिटी। अब ये क्यों करा, क्योंकि देखो इंटेंसिटी का जो हाफ होता है, इंटेंसिटी का जो हाफ होता है वो हमें प्रोवाइड करता है किसको, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को, ठीक है। जो इंटेंसिटी की वैल्यू होती है आधा इलेक्ट्रिक फील्ड आधा मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो इंटेंसिटी हमें मिल चुकी है जो कि कितनी है, आई। अगर हम इसको हाफ करें तो ये हमें प्रोवाइड कर देगा क्या, क्या प्रोवाइड कर देगा, ये प्रोवाइड कर देगा इलेक्ट्रिक फील्ड। इतना क्लियर है। अब देखो हाफ आई, आई की वैल्यू कितनी होती है, ई नॉट, सॉरी आई की value, I is the intensity, तो ये होगा epsilon naught E R M S का स्केयर एंड साथ में सी होगा, अभी मैंने बताया था, ठीक है। तो मतलब यहाँ से मुझे क्या मिल रहा है, यहाँ से मुझे क्या मिल रहा है, ये बात हम क्लियर करते हैं।
ठीक है, तो यहाँ से हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, ई आर एम एस की जरूरत पड़ेगी। ई आर एम एस हम यहाँ से निकाल लेंगे, क्यों? क्योंकि ई नॉट जो होता है, जो मतलब हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालना, वो होता है under root two E R M S, and जो वैल्यू इसकी आएगी वो वैल्यू आपके मैग्नेटिक फील्ड की भी आएगी। क्यों? क्योंकि जो इंटेंसिटी होती है वो इक्वली डिवाइड होती है, किसमें हाफ हाफ होती है, उतनी ही इलेक्ट्रिक फील्ड की एंड उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड की। तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ से आप ई आर एम एस निकालो, वैल्यू आएगी उसको यहाँ पे पुट कर दीजिए, आपका इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा और उसी की सेम वैल्यू के साथ आपका जाएगा क्या, मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपको इस क्वेश्चन को करना है। ये चीज़ें हमने करेक्टरिस्टिक्स में की थी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, अ, करेक्टरिस्टिक्स में की थी कि आई इंटेंसिटी क्या होती है, पावर बाय एरिया होता है, पावर को कैसे लिख सकते हैं, ठीक है, वोट लिख के एफिशिएंसी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये बहुत चीज़ें हमने कर ली थी। ठीक है, तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पर। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में फिर से वही चीज़ें हैं, सेम टू सेम वही चीज़ें हैं, फ़र्क क्या आ रहा है सिर्फ वो देखना आपने। देखो पहले एक बल्ब है, एक बल्ब है ये, पहले जो क्वेश्चन था उसमें वो थ्री मीटर तक जा रहा था एंड अब जो क्वेश्चन है उसमें वो कहाँ तक जा रहा है, वन मीटर तक जा रहा है। तो पहले हम क्या करेंगे, ऐसे ये जो वन मीटर का एरिया है इसको फाइंड आउट कर लेंगे। तो एरिया कैसे निकाल देंगे, फोर पाई आर स्क्वेयर से निकाल लेंगे। किससे निकालेंगे, फोर पाई आर स्क्वेयर से, मतलब फोर पाई मीटर स्क्वेयर आ जाएगा एरिया। क्या आ जाएगा, four pi metre square A part के लिए। तो फिर वही इंटेंसिटी क्या होती है, power by area, power by area, and power को कैसे लिख सकते हैं, वोट, वोट कितनी दे रखी है इसकी, हंड्रेड, एंड कितनी एफिशिएंसी है, फाइव परसेंट, उसको नंबर बना लो तो पॉइंट जीरो फाइव हो गया। नीचे area, area is four pi, तो यहाँ से आप सोल्व कर लेना, आपका आई आ जाएगा ए पार्ट के लिए। बी पार्ट में कुछ भी नहीं, उसमें दस दे रखा है, फ़र्क क्या है, कुछ भी नहीं है। अब जो एरिया होगा उसका रेडियस दस मीटर हो गया, वहाँ से फोर पाई जो हम लिखते थे आर स्क्वेयर, उसको करना फोर पाई टेन का स्क्वेयर, ऐसे करना है। वही आई है कितना, पावर बाय एरिया, पावर कितनी है हंड्रेड, एफिशिएंसी कितनी है पॉइंट जीरो फाइव, एंड जो यहाँ से आएगा फोर पाई टेन का स्क्वेयर वो लिखिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। दोनों केस में आपका ए एंड बी निकल जाएगा। ठीक है, अब समझ गए, हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपको क्या बोल रहा है वो करते हैं। Question number twelfth, light with an energy flux, light with an energy flux of eighteen watt per centimetre square falls on a non-reflecting surface at normal incidence. If the surface has an area of 20 centimeter, find the average force exerted on the surface during a 30 minute time span. ठीक है, अब देखो जो टोटल एनर्जी फॉल हो रही है एनर्जी पे, अ, सरफेस पे, वो कितनी दी हुई है इन्होंने, जो टोटल एनर्जी फॉल हो रही है वो दी हुई है इन्होंने, वो हम कैसे निकाल सकते हैं, means total energy fall, total energy falling on the surface is, जो सरफेस है वो कैसे निकालेंगे एनर्जी, तो वो होती है एनर्जी कितना, 18 दिया हुआ, कितना वॉट पर मीट सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ था, ठीक है। साथ में कितना एरिया दिया हुआ है, 20 सेंटीमीटर दिया ही हुआ है, ठीक है। एंड कितने टाइम के लिए बोल रहे हैं, 30 के लिए बोल रहे हैं, मिनट के लिए, तो 60 सेकंड में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसको सोल्व कर लो, यू आ जाएगा। इसको सोल्व कर लो, आपका क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा। एंड वो यू की वैल्यू आएगी six point four eight into ten raise to power five joule, ठीक है। ये आ गया किसकी वैल्यू आपकी, यू की वैल्यू। किसकी वैल्यू आ गई आपकी, यू की वैल्यू आ गई। एंड ये आपसे पूछ क्या रहा है, ये पूछ रहा है फाइंड द एवरेज फोर्स। जो फोर्स होगी ना वो कैसे निकाल सकते हैं, जो फोर्स होगी वो कैसे निकाल सकते हैं। देखो फोर्स को हम ऐसे लिख सकते हैं, जो फोर्स होती है उसको कैसे लिखते हैं, change in momentum upon time लिख सकते हैं। जो फोर्स होगी उसको हम कैसे लिख सकते हैं, change in momentum upon, upon time कर सकते हैं, ठीक है। तो चेंज इन मोमेंटम मतलब final minus initial upon time, ऐसे ही कर देंगे, final minus initial upon time कर देंगे। तो मतलब हमें पहले मोमेंटम निकालना पड़ेगा। एंड मोमेंटम कैसे निकालते हैं, मोमेंटम हम निकाल सकते हैं भैया किस तरीके से, कि P is equal to क्या होता है, you by सी होता है। P is equal to क्या होता है, U by C. U is the energy, कितनी फॉल हो रही थी वो हमने निकाल लिया पहले से ही। तो भैया यू जितनी है आपकी वो लिखेंगे, कितनी है, six point four eight ten raise to power five upon C, C की वैल्यू होती है three into ten raise to power eight. Solve करेंगे, हमारे पास आएगा two point one six ten raise to power minus three kilogram पर, सॉरी किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, क्योंकि यहाँ पे हम, आ, हाँ ठीक है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड ही हमारे पास यहाँ पे मिलेगा। हो गया क्वेश्चन, इतना सिंपल है। चलिए अब आपके पास आ चुका है क्या, मोमेंटम, एंड उसकी वैल्यू हमने लिख दी two point one six into ten raise to power minus three kilogram. अब ये जो मोमेंटम है ये कौन सा मोमेंटम है हमारे पास, ये जो मोमेंटम है हमारे पास ये कौन सा मोमेंटम है, यही तो हमारा, अ, इनिशियल है। फाइनल तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ना, फाइनल कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो हम डायरेक्ट लिखेंगे, हमने यहाँ पे क्या बोला है कि जो आपका फोर्स है वो कैसे निकलता है, change in momentum with time. तो यहाँ पे जो मोमेंटम में चेंज आ रहा है वो कितना आ रहा है, two point one six ten raise to power minus three, किसके अकॉर्डिंग आ रहा है, जो यहाँ पे एनर्जी फ्लक्स हो रहा है, तो वो eighteen into ten minus four कर देंगे, मीटर बनाएंगे और यहाँ से आपकी फोर्स की वैल्यू आ जाएगी और वो आएगी one point two ten raise to power ten raise to power six newton. Newton क्यों, क्योंकि फोर्स है तो उसकी यूनिट किस में होगी, न्यूटन के अंदर होगी, ठीक है। I think सबको क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। ध्यान से देखना, आपने इस चीज़ के लिए कंफ्यूज नहीं होना, हमने पूरे को लिखना है change in momentum with time, change in momentum with time. तो वो इसको भी यूज़ करेगा, यहाँ पे किसको यूज़ करेगा, इसको भी यूज़ करेगा, ठीक है।
इसको भी यूज़ करेगा और ये जो चीज़ हम यहाँ निकाल लेंगे उसका मैग्नीट्यूड हम यहाँ पे लिख के और इस वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। थर्टीन में आपसे क्या पूछा है, a charge particle oscillate about its mean equilibrium position with an frequency of ten raise to power nine. What is the frequency of electromagnetic wave produced by the oscillator? देखो अगर किसी ने वन शॉट पढ़ा है ना, तो जो फ्रीक्वेंसी ऑफ ईएम वेव होती है, frequency of EM wave, frequency of EM wave वो क्या होती है, सेम होती है किसकी फ्रीक्वेंसी के साथ, जो ऑसिलेटर होता है। ठीक है, मतलब the frequency of of oscillation, the frequency of oscillation of charge particle, charge particle, तो मतलब सेम आएगी, कितनी, ten raise to power nine hertz ही होगी। जितनी ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी होगी उतनी ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फ्रीक्वेंसी होगी। क्यों? क्योंकि ऑसिलेटर जो चार्ज पार्टिकल होते हैं उनको उतनी ही फ्रीक्वेंसी पर ऑसिलेट करता है। तो क्वेश्चन थर्टीन हो गया, बहुत आसान था। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या बोला आपको, a radio can tune it to any station in seven point five megahertz to twelve megahertz band, what is the corresponding wavelength of band. Wavelength पूछ रहा आपसे, ठीक है, बट उससे पहले कि जो रेडियो है वो ट्यून कर सकता है कहाँ तक, सेवन पॉइंट फाइव से ट्वेल्व मेगा हर्ट्स तक कर सकता है, कर सकता है, ठीक है। तो मतलब पहले हमें अपनी मैक्सिमम वेवलेंथ निकालनी है, फिर हमें अपनी मिनिमम वेवलेंथ निकालनी है, तभी तो वेवलेंथ की रेंज हमें पता लग जाएगी, ठीक है। तो देखो सी का जो फॉर्मूला होता है वो फ्रीक्वेंसी लैम्डा होता है, ठीक है, मतलब C is equal to frequency lambda. अब एक को हम मान लेते हैं मिनिमम, सॉरी सी तो सेम ही रहेगा ना, सी को ऐसे ही रखते हैं। एक को मान लेते हैं मिनिमम, मतलब पहली को कौन सी फ्रीक्वेंसी है। और एक चीज़ याद रखना, जब भी आपकी फ्रीक्वेंसी मिनिमम होती है उस टाइम आपका लैम्डा जो होता है वो मैक्सिमम होता है, ठीक है। इसी तरह से ये हमारा फर्स्ट केस है जब हम फ्रीक्वेंसी यूज करेंगे पहले वाली, तो मतलब यहाँ से अगर मैं लिखूँ लैम्डा मैक्सिमम तो वो कितना होगा, सी बाय फ्रीक्वेंसी मिनिमम होगा, सी बाय फ्रीक्वेंसी मिनिमम होगा। तो सी कितना होता है, three into ten raise to power eight upon frequency minimum, minimum कौन है, मतलब पहले वाली seven point five mega is ten raise to power six, ऊपर गया ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। इसको सोल्व करिएगा, आपके पास आंसर आ जाएगा forty metre lambda, lambda max का। इसी तरह अगर हम सी को दोबारा लिखें, उसमें होगा एफ मैक्सिमम, मतलब लास्ट वाली रेंज, फाइनल रेंज, तो लैम्डा मिनिमम होगा। तो लैम्डा मिनिमम कितना आ जाएगा, लैम्डा मिनिमम आएगा सी बाय फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम। तो सी कितना है हमारे पास, सी सी कितना है भाई, three into ten raise to power eight, frequency maximum कितनी है, twelve into ten raise to power, mega is six, mega is six. तो इसको सोल्व करिए, आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर, ठीक है। तो मतलब यहाँ से आपको पता लग गया कि जो आपकी रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक के बीच में है, वो आपकी twenty five metre to forty metre के बीच में आ गई आपकी वेवलेंथ की रेंज, ठीक है। तो ये था question number fourteenth. Question number fifteenth पर चलते हैं। फिफ्टींथ में आपको क्या दिया हुआ है, what physical quantity is same for X rays of wavelength ten minus ten metre, red light of wavelength this and radio wave of wavelength this. What physical quantity is same, कि क्या फिजिकल क्वांटिटी सेम रहेगी एक्सरे के लिए जिसकी वेवलेंथ इतनी है, रेड लाइट के लिए जिसकी वेवलेंथ इतनी है, एंड रेडियो वेव जिसके लिए वेवलेंथ इतनी है, ठीक है। देखो अब यहाँ पे एक चीज़ दे रखी है, इन सब के पास क्या है, डिफरेंट वेवलेंथ है। इन सब के पास क्या है, डिफरेंट वेवलेंथ है, डिफरेंट वेवलेंथ। ये तो क्लियर हो रहा है क्योंकि एक की दे रखी है कितनी, एक्स की दे रखी है टेन माइनस टेन मीटर, जो रेड लाइट है उसकी दे रखी है sixty eight hundred ten minus ten metre angstrom है ना, ठीक है। एंड जो रेडियो वेव है उसकी दे रखी है फाइव हंड्रेड मीटर। मतलब वेवलेंथ यहाँ पे क्या दे रखी है, डिफरेंट दे रखी है। अब डिफरेंट दे रखी है तो कोई बात नहीं, एक चीज़ तो सेम ही होती है ना, but they have same speed, they have, they have same speed. उनके पास क्या होता है, स्पीड सेम होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि स्पीड जो होगी वो three into ten raise to power eight होगी मीटर पर सेकंड होगी, कहाँ पे, इन वैक्यूम। और जो वेव है वो कहाँ पे चलती है, वैक्यूम में चलती है इतनी स्पीड के साथ। तो कोई बात नहीं, वेवलेंथ डिफरेंट दे रखी थी तो कोई बात नहीं, एक चीज़ सेम रहती है, वो एक चीज़ कौन सी सेम है, वो है आपका, वो है आपका क्या, three into ten raise to power eight metre per second. तो ये हो गया question number fifteenth. Next question पर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन होंगे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जितने भी क्वेश्चन आप अब करोगे वो सारे आपके, अ, ई एम वेव्स की थ्योरी पर बेस्ड होंगे। जैसे कि इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है, given below are some, uh, famous number associated with electromagnetic radiation in different context in physics. State the part of the electromagnetic spectrum to which each belong. मतलब यहाँ पे आपको वैल्यूज दी होंगी, आपको बताना था ये किस वेव से रिलेट करते हैं। जैसे मैं आपको समझाऊं कि फर्स्ट वाला ए वाले में आपसे क्या पूछा हुआ है, वो पूछ रहा है इक्कीस centimetre wavelength emitted by atomic hydrogen in interstellar space. तो इक्कीस सेंटीमीटर जो है वेवलेंथ वो किसकी होती है, वो मतलब कहने का मेरा मतलब है इस पूरे के अंदर आपको ई एम वेव का पैटर्न पूरा याद कर लेना है। उसके अंदर ई एम वेव की क्या फ्रीक्वेंसी होती है, क्या वेवलेंथ होती है, ये सारी चीज़ें आपको रट लेनी है, क्या यूजेज होते हैं, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो मतलब जैसे अब ये 21 सेंटीमीटर दे रखा है, तो 21 सेंटीमीटर का मतलब ये बात कर रहा है किसकी, ये बात कर रहा है किसकी भैया, ये बात कर रहा है रेडियो वेव की, रेडियो वेव की, ठीक है। एंड रेडियो वेव की जो फ्रीक्वेंसी होगी near about four one four four five mega hertz होगी, ठीक है। तो इस तरह से मेरे कहने का मतलब है कि आप सारी चीज़ें याद कर लो, ठीक है। एंड इन क्वेश्चन के आंसर भी बेशक से याद कर लेना, क्योंकि समझाने का तो कुछ है ही नहीं है इनमें। जैसे ये one zero five seven mega hertz frequency दे रखी है, ठीक है, तो ये पूछ रही है किससे नंबर लेट है, तो ये one zero zero five seven की रेंज, मतलब हमें, अ, रेडियो की रेंज पता होनी चाहिए। अगर हमें रेंज याद होगी, स्लॉट याद होंगे, बैंडविड्थ याद होगी, तो हम ईजिली बता देंगे। फिर से ये इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर फिर से वही आएगा, क्या, रेडियो वेव्स, रेडियो वेव्स। इस तरह से आसान है, इस तरह से हमको करना है ये चीज़ें, क्लियर है। चलिए, तो इसी तरह से आप सारे क्वेश्चन को ख़त्म कर सकते हो, ठीक है। एंड जो सी क्वेश्चन है उसके अंदर वेन्स लॉ यूज़ होगा, वेन्स लॉ यूज़ होगा सी, सी पार्ट के अंदर, ठीक है। वेन्स लॉ क्या होता है, उसमें होता है कि lambda M T is equal to B, lambda M T is equal to B. तो यहाँ पे दिया हुआ है two point seven K temperature associated with the isotropic radiation filling all space through to be a relic of the big bang origin of the universe, ठीक है। मतलब यहाँ पे बी तो देखो आपको फिक्स्ड ही होगा, बी तो यहाँ पे क्या होगा, फिक्स्ड होगा। तो यहाँ पे आपसे वो पूछ क्या रहा है, वो यहाँ पे आपसे लैम्डा पूछ रहा है, तो लैम्डा निकालेंगे बी बाय टी। तो बी होता है फिक्स, वो कितना होगा, point two nine centimetre K, K होता है कांस्टेंट, एंड टी जो है वैल्यू दे रखी है कितनी है, टू पॉइंट सेवन है, कितनी है, टू पॉइंट सेवन है। तो इसका के और इसका के कट हो जाएंगे तो बचेगा सिर्फ सेंटीमीटर में आंसर, आंसर आ जाएगा पॉइंट वन वन सेंटीमीटर, ठीक है। इसी तरह से आप नेक्स्ट कर सकते हो डी पार्ट जो है, ठीक है, कि जो इसकी रेंज है वो कितनी दे रखी है, ये सब चीज़ें आपने निकालनी है। एंड मैं आपको यही बोलूँगा कि आगे के जितने क्वेश्चन बचे हुए हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ है, क्वेश्चन नंबर एटीन्थ है, ये सारे क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आपको याद करने पड़ेंगे, क्योंकि इन सब में क्या पूछा हुआ है, ई एम वेव के यूजेस पूछे हुए हैं, ई एम वेव के यूजेस पूछे हुए हैं, फ्रीक्वेंसी पूछी हुई है, ठीक है, रेंज पूछी हुई है, मीन्स बैंडविड्थ, इस तरह की चीज़ें। तो भैया इसलिए आप इन सब चीज़ों को रट लो, मेरे करवाने से यहाँ से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसलिए मैं यही बोल रहा हूँ कि जितने क्वेश्चन अब करवा दिए थे, जो करवाने के थे वो करवा दिए थे, एंड जिनको याद करना वो आप डायरेक्ट याद करिए, ठीक है। कोई ये मत सोचिए कि ये तो एडिशनल का क्वेश्चन है तो मैं इसको नहीं करूँगा, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ टू मार्क्स का चैप्टर आता है cbse के अंदर, तो इसको अच्छे ढंग से कर लो, बहुत बढ़िया रहेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। आज हमने कर लिया वन शॉट किसका, NCERT Solution का of electromagnetic wave, and next आएगा इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, एंड उसके बाद आएंगे हमारे
जो रे ऑप्टिक्स है उसके NCERT Solution, फिर उसके NCERT Solution के बाद आएंगे प्रीवियस ईयर के वन शॉट। तो इसी के साथ इस video को समाप्त करते हैं। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा एंड अच्छे से पढ़ लोगे एंड बढ़िया तरीके से शेयर भी कर दोगे। तो मिलते हैं हमारी नई video में। Thanks for the watching, God bless you all, have a nice day.